So guys, कैसे हैं आप सब लोग, welcome back to my another video. और आज की हमारी वीडियो में मेरे पास की है Hyundai i twenty की, जैसा कि आप देख सकते हैं, और आज मैं इसका पूरा हिंदी में डिटेल review दूंगा। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कुछ इन्फॉर्मेशन आप सभी से शेयर करना चाहता हूं कि जो कॉन्टैक्ट नंबर आपको स्क्रीन पे विजिबल हो रहा होगा वो है शोरूम का कॉन्टैक्ट नंबर, और अगर आपको ये Hyundai i twenty purchase करनी है तो जल्दी से उस पर कॉन्टैक्ट करें। और जो दूसरा व्हाट्सएप नंबर आपके स्क्रीन पे विजिबल हो रहा है वो मेरा है। अगर आपको कोई भी दिक्कत हो रही है या कोई भी डाउट है किसी भी कार को लेकर तो उस पर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और अपने कन्फ्यूज़न को दूर कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं इस ग्रेट Hyundai i twenty के बारे में, और इसकी डिटेल्स देता हूँ आज मैं इस वीडियो में, और ऐसी पांच बातें बताऊंगा इस कार के बारे में जो इसको इसकी सेगमेंट में बेस्ट बनाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं हम इसके फ्रंट लुक की, और आपको बता देता हूँ क्या क्या चेंजेस हुए हैं इसके फ्रंट लुक में। सो, अगर हम बात करते हैं फ्रंट लुक की तो आप देख ही सकते हैं कितना ज़्यादा स्टाइलिश ग्रिल अब इसे प्रोवाइड किया गया है। पहले की आई ट्वेंटी और अब की आई ट्वेंटी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। सो, चलिए सबसे पहले मैं दिखाता हूँ आपको ये फ्रंट ग्रिल। सो, यहाँ पे जो क्रिस्टल फिनिश आपको प्रोवाइड की गई है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है अगर हम देखें तो इसके पूरे लुक से। और जो ग्रिल है उसको जो है Hyundai Verna से लिया गया है और इसमें फिट कर दिया गया है, जो कि इस पे अब ज़्यादा स्टाइलिश लग रहा है और बहुत ज़्यादा बेहतर लग रहा है पहले की आई ट्वेंटी से। बात करते हैं इसके हेडलैम्प की, जो कि पूरी वीडियो का हाईलाइट रहा है और पूरी कार का हाईलाइट रहा है इसका पूरा हेडलैम्प, क्योंकि सबको वेट था कि अब कैसी आएगी Hyundai i twenty L E D headlamp के साथ। सो ये देख सकते हैं आप पूरा हेडलैम्प इसका, जो कि ये एक्स्ट्रा वेरिएंट है तो आपको L E D headlamp plus projector आपको प्रोवाइड किया गया है इस पर, और एक L E D D R L. So वहीं पे इसका जो एक और हाईलाइट है इस पूरे हेडलैम्प में वो इसका है आई ट्वेंटी की जो हमारी बैजिंग है हेडलैम्प के अंदर में जो बैजिंग है वो इसका एक हाईलाइट है। सो, अब वहीं पे बात करते हैं इसके पूरे फॉग लैम्प सेटअप की। तो फॉग लैम्प सेटअप की बात कर लेते हैं।
और इस फॉग लैम्प सेटअप में आपको मिलेगा एक प्रोजेक्टर फॉग लैम्प, प्लस ये जो फिनिश आपको प्रोवाइड की गई है, ये जो कर्टन पूरा फिनिश आपको प्रोवाइड की गई है वो बहुत ज़्यादा स्टाइलिश है। और जो कट एंड क्रॉसेस का वर्क किया गया है इस पूरी कार में वो बहुत बढ़िया लग रहा है इस पूरी कार में। अगर हम बात करते हैं इसके यहाँ पे बम्पर की, सो आप देख सकते हैं इसका बॉडी कलर बम्पर प्रोवाइड किया गया है जो कि बहुत अच्छा लग रहा है। इस पूरे लुक को और ज़्यादा एक कर्व की जगह एक बहुत अच्छा और इस पूरे हुड को बढ़ा कर दिखाया गया है, जो कि अब एक बहुत अच्छा चेंज है इस कार में। वहीं पे अगर हम हुड की बात करें और उसके एरोडायनेमिक्स की बात करते हैं तो ये पूरा एरोडायनेमिक है हमारे हुड का, और जो इंजन बे का है हमारा पूरा एरोडायनेमिक, इसको एक बेटर फ्यूल एफिशिएंसी देता है, तो वहीं पे एक बेटर स्मूथ ड्राइव भी प्रोवाइड करेगा, जो कि कोई भी अगर इसे राइड करता है तो उसे कोई भी ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी इसके पूरे स्मूथनेस से या कोई भी एरोडाइन एरोडायनेमिक या पूरे फ्यूल एफिशिएंसी की वजह से। सो, ये था हमारा पूरा फ्रंट लुक। अब बात करते हैं इंजन बे की और उसके बाद बताऊंगा मैं पूरा साइड एंड रियर वर्क। तो चलिए पहले बात कर लेते हैं इंजन, जो कि इसका नेक्स्ट हाईलाइट रहा है। सो गाइस अब बात करते हैं इसके पूरे इंजन की, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी थी पूरे इंडिया में कि अब कैसी आएगी Hyundai i twenty, किस इंजन के साथ आएगी। तो बता देता हूँ, one point two litre Kappa petrol engine इसमें प्रोवाइड किया गया है, जो कि one thousand one hundred ninety seven C C engine है। और अगर बात करते हैं इसके पावर जनरेशन की, सो eighty one point eight six B H P के हॉर्स पावर ये जनरेट करेगा at six thousand R P M. और वहीं पे अगर टॉर्क की बात करें तो one hundred fifteen N M की टॉर्क जनरेट करेगा ये at four thousand four hundred R P M. So number of cylinder इसमें थ्री है, वहीं पे फोर ट्वेल्व ट्वेल्व वॉल्व्स का पूरा इंजन है ये अवेलेबल इस पूरी कार में। वहीं पे इंजन को देखें अगर तो बहुत ज़्यादा शिफ्ट किया गया है इस साइड, और ये जो इंजन है इंजन बे को बहुत अच्छा बनाया गया है जिससे इसकी कूलिंग प्रॉपर होगी। और अगर हम इधर की बात करें तो इंसुलेशन यहाँ पे एक प्रोवाइड नहीं किया गया है, ये एक थोड़ी सी फॉल्ट रह गई कि एक प्रॉपर इंसुलेशन इसमें प्रोवाइड करना चाहिए था, और डायरेक्ट इस वजह से थोड़ा सा इंजन जल्दी से हीटअप होगा। बाकी अगर हम बात करते हैं इसके पूरे इंजन की, इंजन एक बहुत ज़्यादा प्रॉपर सेटअप किया गया है, यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया गया इंजन। सो ये था हमारा पूरा इंजन लुक इस कार का। अब बात करते हैं साइड प्रोफाइल की और उसके बाद रियर पे चलेंगे, और अब बात करेंगे लेंथ की, विड्थ की और हाइट की। सो गाइस चलिए अब बात करते हैं इसके पूरे साइड प्रोफाइल की। अगर मैं साइड में बात करता हूँ तो साइड में सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके एक्सटीरियर रियर व्यू मिरर की, ओ आर वी एम भी आप इसे कह सकते हैं। सो ये हमारा पावर एडजस्टेबल और electrically folding O R V M जैसे कि आप देख सकते हैं। और वहीं पे अगर देखें हम सो इधर आपको प्रोवाइड किया गया है एक इंडिकेटर प्लेस्ड है इस पर, टर्न इंडिकेटर आपको यहाँ पे मिलेंगे। और O R V M electrically folding है तो बहुत ज़्यादा अच्छा फीचर है इस कार का।
और पावर एडजस्टेबल है। सो ये ओ आर वी एम हो गया। और ज़्यादा चलते हैं हम टायर के पास चलते हैं इसके साइड प्रोफाइल पर। सो ये हमारे हैं one ninety five by sixty five R sixteen tyres इसमें अवेलेबल है, अलॉय व्हील्स है। वहीं पे देखें तो ड्यूल टोन अलॉय व्हील्स इसमें प्रोवाइड किए गए हैं, ड्यूल टोन अलॉय व्हील्स इसमें हैं, ट्यूबलेस रेडियल टायर्स हैं। वहीं पे अगर सस्पेंशन की बात करते हैं तो फ्रंट में आपको मिलेगा मैकफर्सन स्ट्रट सस्पेंशन, तो ब्रेक्स मिलेंगे आपको डिस्क। अब चलते हैं रियर टायर पर, तो रियर टायर में सबसे पहले बता देता हूँ तो वही है सेम are sixteen tyre है, ट्यूबलेस रेडियल टायर है। सस्पेंशन की बात कर लेते हैं तो सस्पेंशन हमारा है couple torsion beam axle suspension आपको रियर के लिए मिलेगा, तो ड्रम ब्रेक्स भी आपको रियर में मिलेंगे। अब जो बेस्ट पार्ट है इस पूरी कार का, पहली चीज़ जो इस मतलब इस कार के बारे में पहली बात जो इसे बनाता है अपने सेगमेंट में बेस्ट, वो है इसकी विड्थ। या गाइस, तो विड्थ के लिए मैं क्यों कह रहा हूँ ऐसा कि ये पूरी बेस्ट रहेगी अपनी सेगमेंट में। अगर इसके विड्थ को देखें तो one thousand seven hundred seventy five M M की इसमें विड्थ मिल रही है आपको, यानी कि one point seven one point seven seven five metre की विड्थ इसमें अवेलेबल है। अब इसे कैसे बनाता है विड्थ इसको सबसे ज़्यादा बेस्ट अपनी सेगमेंट में, क्योंकि अगर इसके राइवल में देखें तो आपको इतनी विड्थ इस कार में नहीं प्रोवाइड की जाएगी अगर हम इसके राइवल में देखें। या गाइस, इसके राइवल हैं कौन कौन से? Tata Altroz, Maruti Suzuki Baleno, Toyota Glanza और होंडा जैज़। सो ये सब इसके राइवल हैं। अब बात करते हैं इसके विड्थ की। सो इतनी विड्थ अभी तक किसी भी इसके राइवल में नहीं मिली है, इस वजह से ये वाइडेस्ट कार है अपने सेगमेंट की, जो कि इसके कंफर्ट को और ज़्यादा बढ़ाता है। या गाइस, तो जितना विड्थ होगा उतना बढ़िया कंफर्ट आपको मिलेगा, उतनी बढ़िया सीट्स आपको मिलेंगी और उतना ज़्यादा मतलब उतना बढ़िया कंफर्टेबली रियर सीट पे थ्री पर्सन बैठ सकते हैं। तो ये पहला पॉइंट था इसके विड्थ को लेकर। दूसरा भी लेंथ से ही रिलेटेड है। लेंथ की बात करते हैं तो अंडर फोर मीटर कार है, three thousand nine hundred ninety five M M इसकी हमारी पूरी लेंथ हो गई है। अगर बात करते हैं व्हील बेस की, two thousand five hundred eighty M M के इसमें व्हील बेस मिलेगी। अब ये दूसरा पॉइंट है व्हील बेस। सो, अभी तक इसके राइवल में इतनी व्हील बेस किसी की नहीं है, यानी two thousand five hundred eighty M M की व्हील व्हील बेस किसी भी कार में इसके राइवल में नहीं मिलेगी। तो ये लेंथेस्ट लॉन्गेस्ट लॉन्गेस्ट कार है अपने पूरे सेगमेंट की, जो कि इसके लेग रूम, नी रूम को ज़्यादा बढ़ाकर बताता है और बहुत ज़्यादा कंफर्ट और एक लग्जरी के साथ ये कार आती है।
सो, अगर बहुत से लोग इसे स्विफ्ट के साथ कंपेयर कर रहे हैं तो उसका मैं बता देता हूँ, स्विफ्ट एक स्पोर्ट की कार में आती है, वो एक स्पोर्ट के लिए है। वहीं पे अगर इसे देखें तो अब ये स्पोर्ट्स से हटकर एक कंफर्ट और लग्जरी पे इसका ज़्यादा फोकस रहा गया है और इसी वजह से इसमें जो कंफर्ट आपको मिलेगी वो स्विफ्ट में भी आपको प्रोवाइड नहीं की जाएगी। चलिए एक तो बात ये हो गई, और अगर दोनों का कंपेयर करते हैं तो बहुत ज़्यादा आगे हो चुकी है ये कार स्विफ्ट से भी। अब तीसरा ये पॉइंट मैं बता देता हूँ आपको कि क्या इसे बेटर बनाता है इस पूरी आ, अपनी सेगमेंट में, वो ये है कि ये जो डीजल इंजन के साथ ये कार आती है वो होंडा जैज़, टाटा अल्ट्रॉस से भी कंपेयर करें तो ज़्यादा पावर जनरेट करती है। टाटा अल्ट्रॉस से अगर हम कंपेयर करते हैं इस कार को तो टाटा अल्ट्रॉस नब्बे बी एच पी की हॉर्स पावर को जनरेट करती है, तो वहीं पर ये हंड्रेड बी एच पी की हॉर्स पावर को जनरेट कर लेती है डीजल इंजन के साथ। तो वहीं पे ये बहुत ज़्यादा अच्छा फीचर है। गियर ऑप्शन की बात करते हैं तो गियर में भी ये बहुत ज़्यादा आगे निकल गई। ये फाइव स्पीड गियर बॉक्स और सिक्स स्पीड गियर बॉक्स के साथ आती है, तो वहीं पे अगर इसके राइवल्स को देखें तो वो इसमें भी पीछे रह गए हैं और सिर्फ फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ आते हैं इसके राइवल। सो ये ज़्यादा बेटर है अगर हम देखें बहुत सारी चीज़ों में। तो वहीं पे अब देखते हैं डीजल इंजन के साथ इसके टॉर्क कितनी है। सो डीजल के साथ अगर इसकी टॉर्क देखें तो two fifty two forty N M की टॉर्क ये जनरेट करती है। वहीं पे अगर इसके राइवल टाटा अल्ट्रॉस को देखें तो two hundred thirty N M की टॉर्क जनरेट करती है। तो ये टॉर्क, पावर, गियर तीनों में आगे निकल गई है और ये बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल कार है अगर हम पूरे लुक के हिसाब से देखें तो। सो, ये तो हमारा पूरा साइड प्रोफाइल हो गया। अब चलते हैं रियर पे और रियर की बात करते हैं कि क्या क्या चेंज किए हैं इसके रियर में। सो गाइस चलिए अब बात करते हैं इसके पूरे रियर वर्क की। तो रियर में क्या क्या चेंजेस किए गए हैं वो हम बात कर लेते हैं। सो, सबसे पहले आप देख लीजिए पूरे इस रियर को। सो, रियर को आप ज़्यादा अच्छे से पहले देख लीजिए, तो मैं बता देता हूँ अब कि पहले तो हम बात कर लेते हैं इसके इस पार्ट की। ये हमारा chrome belt with flyback rear quarter glass है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और अगर हम देखें तो इसको एक कनेक्टिंग स्ट्रिप भी कह सकते हैं क्रोम की, जो पूरी यहाँ तक फिनिश दी गई है पूरी इस साइड तक। सो टेल लैम्प की बात कर लेते हैं तो आपको एक proper L E D tail lamp provide किया गया है इस कार में, वो भी जेड शेप का टेल लैम्प आपको प्रोवाइड किया गया है with L E D work. L E D tail lamp आपको प्रोवाइड किया गया है जेड शेप का, जो कि बहुत ज़्यादा स्टाइलिश है और रियर को बहुत ज़्यादा चेंज कर दिया गया है। अगर हम बात करते हैं इसके पूरे रियर की, सो, इस कार की सबसे पहले मैं बता देता हूँ, हाइट बहुत कम कर दी गई है। हाइट जो है one thousand five hundred five M M कर दी गई है इसकी, जो कि इसे और ज़्यादा अच्छा बनाता है और एक स्टाइलिश हैचबैक बनाता है। जैसा कि आप पूरे इस कार में देख सकते हैं, ये जो पार्ट है आपको देखने को मिलेगा power window at rear and front दोनों में प्रोवाइड किया गया है। तो वहीं पे डिफॉगर आपको पावर रियर विंडो के लिए मिलेगा। सो यहाँ पे आपको मिलेगा एक वॉशर एंड वाइपर, दोनों आपको प्रोवाइड किए गए हैं इस कार में। और ये रियर स्पॉइलर है और शार्क फिन एंटीना आपको प्रोवाइड किए गए इसके लिए। अब हम बात करते हैं रियर पार्किंग कैमरा कहाँ पर है इस कार का, तो यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया गया है रियर पार्किंग कैमरा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको रियर पार्किंग कैमरा प्रोवाइड किया गया है। सो पार्किंग सेंसर्स भी आपको प्रोवाइड किए गए हैं इधर, तो टू पार्किंग सेंसर के साथ आती है ये कार और एक रियर पार्किंग कैमरा जो कि इसकी पार्किंग और को ज़्यादा बढ़िया बनाते हैं। सो ये पूरा फिनिश हो चुका है। अब बात करेंगे इंटीरियर में, बूट को ओपन करते हैं और बूट के बारे में बात करते हैं। सो गाइस, बूट को मैंने ओपन कर दिया है। अब बात करते हैं इसके पूरे बूट के बारे में। सो, आपको मिलेगी तीन सौ ग्यारह लीटर की बूट स्पेस इस पूरी कार में। एक पास शेल्फ आपको मिलेगा जिस पे आप रख सकते हैं अपना जो भी सामान है, लगेज है, उसे रख सकते हैं। वहीं पे नीचे आपको प्रोवाइड की गई है एक प्रॉपर बूट स्पेस। और एक इसकी लेंथ के अकॉर्डिंग देखें, इसके पूरे वर्क के अकॉर्डिंग देखें तो एक मैसिव बूट स्पेस इसमें प्रोवाइड किया गया है जिसमें बहुत अच्छी लगेज स्पेस आ सकती है। अगर आपको बैग्स रखने हैं तो बहुत अच्छे तरीके से इसमें फिट हो जाएंगे। वहीं पे बात करें आप इस चीज़ की तो वहाँ पे एक लाइट की प्लेसिंग है, आपको स्क्रीन पे विजिबल हो रहा होगा। और अगर अब रियर में देखें, एक बेस्ट पार्ट इसका है कि यहाँ पे भी आपको रियर में भी स्पीकर्स प्रोवाइड किए गए हैं। स्पेयर टायर की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको स्पेयर टायर मिलेगा। स्पेयर टायर की बात करें तो स्पेयर टायर जो है आपको प्रोवाइड किया गया है, इसमें R fifteen spare tyre provide किया गया है जो कि सिंपल स्टील व्हील है, एलॉय नहीं है। सो ये पूरा हमारा रियर वर्क हो गया। अब बेस्ट पार्ट में चलते हैं जो कि इसका इंटीरियर है, क्योंकि अब वो हाईलाइट है कि इतनी स्टाइलिश कार का कैसा इंटीरियर आपको प्रोवाइड किया गया वो देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, चलिए इंटीरियर पे चलते हैं और बात करते हैं इसके पूरे फीचर्स और इंटीरियर लुक की। सो गाइस, सबसे पहले रियर से स्टार्ट करते हैं। तो रियर सीट पे चलते हैं तो आपको मिलेगा इस पूरे कार में क्रोम डोर हैंडल्स प्रोवाइड किए गए हैं। तो फ्रंट के लिए आपको सेंसर्स भी मिलेंगे जैसे कि आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं इसके विंडो के नीचे, तो यहाँ पे आपको मिलेगा पूरा स्ट्रिप क्रोम का जो कि जाता है इस तक। तो चलिए इंटीरियर में चलते हैं और बात करते हैं इंटीरियर लुक की।
सो, ये हमारा आई ट्वेंटी का इंटीरियर है। Next highlight feature of this car. So अब बात करते हैं इसकी। सो, ये हमारा पूरा हो गया डोर हैंड डोर का लुक पूरा। यहाँ पे आपको थोड़ा सा सिल्वर गार्निश मिलेगा तो डोर क्लोज करने के लिए, window open up and to open the door. So guys अब बात करते हैं नीचे, यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया गया स्पीकर। सो, वहीं पे कल मैं आपको बात बता रहा था इनोवा वाली वीडियो में, जो बता रहा था मैं कि मैंने फ़र्स्ट टाइम किसी रियर कार पे देखा है, किसी के आ, किसी कार में देखा है कि रियर डोर पर आपको कप होल्डर प्रोवाइड किए जाएंगे, बॉटल होल्डर। वो आज वापस से मैं देख रहा हूँ Hyundai i twenty में। सो Hyundai i twenty में आपको मिलेगा रियर डोर पर भी वाटर बॉटल होल्डर, तो आप अपना स्टफ इसमें रख सकते हैं या वाटर बॉटल रख सकते हैं। चलिए बात करते हैं सीट की और इंटीरियर लुक की। सीट जो कि सबसे ज़्यादा हाईलाइटिंग होता है किसी भी कार का, वो seat, lots of comfortable seat इस कार में प्रोवाइड की गई है। My God. और एक चीज़ बता दूँ, लेग रूम आप देख सकते हैं इसमें, नी रूम देख सकते हैं। अगर ये इतना भी एडजस्ट हुई जितना आपकी ये वाली सीट एडजस्ट है इतना एसी वेंट तक, तो इतना नी रूम आपको इतना प्रोवाइड किया ही जाएगा। वहीं पे अगर लेग रूम की देखें तो लेग रूम बहुत ज़्यादा अच्छा है, कंफर्टेबल लेग रूम है इसमें। अंडर थाई सपोर्ट आप देख सकते हैं इस पूरी कार में। और अगर मैं रियर सीट की बात करूँ तो इतनी कंफर्टेबल सीट है। और Hyundai को तो मैं स्टार्टिंग से ही जितनी भी वीडियोस है मैंने सब में फील किया है कि इनकी सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल सीट्स होती हैं। सो आप देख सकते हैं आपको हेडरेस्ट मिलेगा, बट ये एडजस्टेबल नहीं है। सो ये पूरा लुक हो गया आपके इंटीरियर का। आपको अब इतनी कंफर्ट जर्नी में, इतनी कंफर्टेबल जर्नी में आपको एक और चीज़ अच्छी मिलेगी कि ये नेक्स्ट कंफर्ट फीचर कि रियर एसी वेंट आपको प्रोवाइड किया गया है, प्लस चार्जिंग सॉकेट भी आपको प्रोवाइड किया गया है जिसमें आप चार्ज में लगा के अपना फ़ोन यहाँ पे कैप्ट कर सकते हैं। सो, चलिए ये पूरा आपका एसी वेंट है, जैसे कि आप पूरे लुक देख सकते हैं क्या फिनिशिंग दी गई है इस कार को। और वहीं पे इतना कंफर्टेबल पूरी सीट आपको मिलेगी जो कि बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। सो, अब चलते हैं फ्रंट पे, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें बतानी है मुझे फ्रंट सीट के बारे में। बाकी तो आपको दिख ही गया होगा इसका एक बेस्ट फीचर फ्रंट में। तो चलिए चलते हैं फ्रंट सीट पर। सो, यहाँ पे आपको मिलेगा डोर सेंसर, जैसे कि आप देख सकते हैं। So you need to open this यहाँ पे आपको मिलता है फ्रंट डोर, जैसे कि आपको देखना है इस पूरे डोर में कितना ज़्यादा स्टाइलिश डोर आपको प्रोवाइड किया गया है। विंडो कंट्रोल है, auto down window control provide किया गया है इसमें ड्राइवर के लिए, और power window adjustable O R V M आपको प्रोवाइड किए गए हैं। सो, अब आप देख सकते हैं यहाँ पे door lock unlock option provide किया गया है। और अब इधर देखते हैं हम, इधर क्या है, यहाँ पे आपको one litre water bottle space provide की गई है। तो वहीं पे यहाँ पे आपको एक लाइट भी प्रोवाइड की गई है। और एक और चीज़ कि आप अपना स्टफ भी यहाँ पे रख सकते हैं। तो आपको मैं जूम करके यहाँ पे शो करना चाहूँगा। सो आप देख सकते हैं इसका पूरा लाइट, आपको इधर भी वही सेम थिंग मिलेगी। सो ये था हमारा पूरा इंटीरियर। तो वहीं पे आपको इधर भी एक रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगी, जैसे कि आप देख रहे हैं। सो चलिए फ्रंट सीट पे चलते हैं, ड्राइवर सीट पे चलते हैं। तो बता देता हूँ, ये हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट है, तो वहीं पे आप इसे एडजस्ट भी कर सकते हैं। बाकी पहले मैं एडजस्ट कर लूँ इसे। सो अब ये सीट हमारी पूरी एडजस्ट हो चुकी है। तो चलिए इंटीरियर में चलते हैं, बात करते हैं इसके इंटीरियर लुक की। एंड अगर मैं बता दूं आपको, इसका जो फ्रंट ड्राइवर सीट है उसका तो कोई कोई भी जवाब नहीं है, और इतनी कंफर्टेबल है ये। तो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल सीट इसमें प्रोवाइड की गई है। आप देख सकते हैं मैंने ये एडजस्ट की है। नॉर्मली भी इसमें मैं बैठा था पहले, तो उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉपर लेग रूम आपको प्रोवाइड किया गया है। आप देख ही सकते हैं बहुत अच्छा लेग रूम प्रोवाइड किया गया है। वहीं पे नी रूम और स्टीयरिंग की पोजीशन देखिए आप, कितनी अच्छी स्टीयरिंग व्हील की पोजीशन है पूरी। सीट का कंफर्ट मैं बता दूं आपको, सीट कंफर्टेबल बहुत ज़्यादा है इस कार में, जो कि इसका बेस्ट पार्ट है। तो चलिए बात करते हैं इसके पूरे स्टीयरिंग व्हील की। तो आपको मिलेगा एक लेदर स्टीयरिंग व्हील, प्लस इधर एक पूरा स्पोर्ट का आपको स्पोर्टी स्टीयरिंग व्हील मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। और बता दो यहाँ पे आपको पूरे कंट्रोल्स इसमें मिलेंगे। मल्टी फंक्शनिंग स्टीयरिंग व्हील है, पावर स्टीयरिंग व्हील है, टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक भी है यहाँ पे। Call pickup and decline option, voice control mode, everything has been available. और ये है एक Hyundai की बैजिंग। सो अब बता देते हैं, tilt and telescopic steering wheel है, तो आप देख सकते हैं स्टीयरिंग व्हील। अब स्टीयरिंग व्हील आपको दिखा देता हूँ मैं पूरा। ये पूरा स्टीयरिंग व्हील है, टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक भी स्टीयरिंग व्हील है। सो आप देख सकते हैं इसका पूरा। सो क्लोज कर देते हैं स्टीयरिंग को। यहाँ पे हमने एडजस्ट कर लिया स्टीयरिंग। और इधर मैं बता देता हूँ, ये हमारा डिजिटल क्लस्टर, जैसे कि आप देख सकते होंगे स्क्रीन पर। यहाँ पे आपको डिजिटल टैकोमीटर, स्पीडोमीटर सब डिजिटली मिलेगा। क्लॉक डिजिटल रहेगी। आपके जो भी फीचर्स हैं, जितने भी टैकोमीटर में फीचर होते हैं वो डिजिटली आपको शो होंगे, विजिबल होंगे इस पर।
सो नेक्स्ट है आपका डैशबोर्ड। सो, कितना अमेजिंग डैशबोर्ड आपको प्रोवाइड किया गया है, देख सकते हैं आप क्या डैशबोर्ड है आपका पूरा। सो, सबसे पहले मैं बताता हूँ, यहाँ से बात कर लेते हैं इसकी। सो, ये पूरा डैशबोर्ड यहाँ तक जाता है। यहाँ पे एसी वेंट आपको प्रोवाइड किए गए हैं, यहाँ पे यहाँ पे एसी वेंट्स है एंड यहाँ पे एसी वेंट है। अब डैशबोर्ड का क्या हाईलाइट फीचर है? सो, डैशबोर्ड का जो हाईलाइट फीचर है वो है इसकी टच स्क्रीन। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे टच स्क्रीन की प्लेसिंग आप देखिए, लाइक एन एल ई डी आपको एक प्रोवाइड की गई है, white dual tone L E D. So white नहीं है, ये एक पेपर है तो वो थोड़ा सा लगा कि वाइट है, लेकिन जब टच किया तब फील हुआ। तो ये हमारा पूरा टच स्क्रीन है, बहुत बड़ी टच स्क्रीन आपको प्रोवाइड की गई है। Setup, media, radio, nav and navigation, map, volume and volume increase and decrease option and power option. So ये हमारी पूरी एल ई डी हो गई। अब चलिए सेंटर कंसोल को देखते हैं। तो यहाँ पे आपको पूरे ए सी कंट्रोल प्रोवाइड किए गए हैं, ये देख सकते हैं आप पूरा। यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट आपको U S B cable charging socket provide किए गए हैं। यहाँ पे आप अपना फ़ोन को कैप्ट कर सकते हैं, अपना फ़ोन रख सकते हैं। और जैसे मैंने डोर ओपन किया था तो फुल लाइट्स विजिबल हो रही थी, मैंने क्लोज़ कर दिया तो अब लाइट जो है क्लोज़ हो चुकी हैं। यहाँ पे अब बात करते हैं इसका highlight feature gear box. Five speed gear box आपको प्रोवाइड किया गया है जो कि मैनुअल ट्रांसमिशन है। स्टिचेस देखिए कितनी प्रॉपर की गई हैं इस कार में। तो ये थी हमारे गियर बॉक्स। इधर बात करते हैं, सो कप होल्डर्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं, हैंड ब्रेक है हमारा और एक फ्रंट आर्मरेस्ट प्रोवाइड किया गया है इसकी लग्जरी के लिए और कंफर्ट को बढ़ाने के लिए। और इसे हम ओपन करके अपना स्टफ भी इसमें रख सकते हैं। तो ये था हमारा बहुत बढ़िया आर्मरेस्ट। सो अब बेस्ट पार्ट इसकी सीट के बारे में मैं बताता हूँ। तो सीट बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है गाइस, मतलब इतनी रिलैक्सिंग सीट प्रोवाइड की गई है। वहीं पे जो एडजस्टेबल हेडरेस्ट है वो इसका बेस्ट पार्ट है। सो, ये पूरा हो गया सीट का कंफर्टेबल, अंडर थाई सपोर्ट की कोई भी कमी नहीं है इस कार में। सो, ये था हमारा पूरा फीचर और मुझे बहुत ज़्यादा लग्जूरियस फील आ रहा है इस कार में बैठकर, because बहुत ज़्यादा लग्जूरियस कार है। ये थी हमारी पूरी Hyundai i twenty का इंटीरियर लुक, जैसे कि पूरा लुक बता रहा है ये कार ऑल the way बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। इसका डोर बहुत लाइट है ओपन करने के लिए, और जैसे कि मैं बता रहा था लाइट्स वापस से ओपन हो चुकी हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं डोर मैंने क्लोज़ किया था तब ये क्लोज़ हो चुकी थी।
So let's go. So guys, ये थी हमारी Hyundai i twenty और आज की वीडियो को यहीं पे एंड करना होगा हमें। मैंने पूरी डिटेल आपको दे दी है इस कार की, रियर से लेकर फ्रंट तक, इंटीरियर में फ्रंट सीट से लेकर रियर सीट तक। सो, ये पूरी रिव्यू मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। अब आप मुझे कमेंट में जाकर जल्दी से बताएं कि कैसी लगी आपको ये कार और कौन सा बेस्ट पार्ट लगा इस कार में आपको। सो गाइस, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो क्लिक कर दे लाइक बटन पे और शेयर करना ना भूलें अपने फ्रेंड्स को कि उन्हें भी पता चले कि Hyundai i twenty में क्या क्या ऐसे चेंजेस हुए हैं और साथ ही साथ वो फाइव थिंग्स जो इसे बेटर बनाते हैं इसके सेगमेंट पे। सो, आज की वीडियो में इतना ही गाइस। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से इतनी बेहतरीन कारों का रिव्यू पाने के लिए जल्दी से सब्सक्राइब कर लें चैनल को और बन जाए spscars की फैमिली का हिस्सा, और प्रेस कर दे बेल आइकन को कि ऐसी कारों का जब भी रिव्यू आए तो सबसे पहले आप देखें, उसके लिए बेल आइकन प्रेस कर दें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, लाता रहूँगा ऐसे ही बेहतरीन कारों के बेहतरीन रिव्यू। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल then good bye.